सेमीफाइनल से पहले टीम इंडिया और विराट कोहली के लिए खुशखबरी तो इंग्लैंड के लिए आ गई बुरी खबर। भारत के खिलाफ सेमीफाइनल से पहले इंग्लैंड को तगड़ा झटका, उबरना होगा मुश्किल। विराट को आई सी सी ने दिया खास सम्मान तो धोनी, सचिन, गांगुली सभी ने दे दी बधाई। दस तारीख को टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप का अब तक का सबसे अहम मुकाबला यानी कि इंडिया और इंग्लैंड के बीच सेमीफाइनल खेला जाएगा। दस तारीख को जब इंडिया अपना मैच खेलने उतरेगी तो उसके सामने ये साफ हो चुका होगा कि फाइनल मुकाबले में किससे भिड़ना है, पाकिस्तान या फिर न्यूजीलैंड। खैर फिलहाल तो टीम इंडिया के लिए बड़ी खुशखबरी आई है और इस खुशखबरी को सुनकर न केवल विराट कोहली बल्कि पूरी टीम का जोश हाई हो गया है। भारतीयों के लिए क्या खुशखबरी आई है ये आपको बताएंगे, लेकिन पहले तीस सेकंड में ये सुन लीजिए कि इंग्लैंड के लिए क्या बुरी खबर है जिसने इंग्लैंड टीम मैनेजमेंट की आफत बढ़ा दी है। दरअसल श्रीलंका के खिलाफ इंग्लैंड के सुपर ट्वेल्व राउंड के आखिरी मैच के दौरान फील्डिंग करते हुए डेविड मलान को ग्रोइन इंजरी हो गई थी, जिसके बाद वो लंगड़ाते हुए मैदान से बाहर चले गए थे। लौटकर वे बल्लेबाजी करने भी नहीं आए। टीम के दूसरे सदस्य मोइन अली ने बल्लेबाज डेविड मलान की चोट को लेकर अपडेट दी है, जिसके अनुसार उनका सेमीफाइनल मैच खेलना संभव नहीं लग रहा। मोइन अली ने कहा, डेविड मलान हमारे बेस्ट बल्लेबाजों में से एक हैं, उनकी चोट ठीक नहीं लग रही है। साथ ही मोइन अली ने यह भी माना कि इस वर्ल्ड कप में इंग्लैंड अपनी क्षमता के हिसाब से प्रदर्शन नहीं कर पाई है। आइए अब आपको भारतीय खेमे के लिए आई खुशखबरी की जानकारी भी देते हैं। टीम इंडिया के सबसे अहम सदस्य विराट कोहली ने पहली बार I C C player of the month award जीत लिया है। दुनिया भर के मीडिया प्रतिनिधियों, आई सी सी हॉल ऑफ फेमर्स, पूर्व अंतर्राष्ट्रीय खिलाड़ियों और आई सी सी क्रिकेट डॉट कॉम पर पंजीकृत प्रशंसकों के बीच की गई वोटिंग के बाद विराट ने यह खिताब जीत लिया है। खिताब मिलने के बाद कोहली ने कहा कि I C C men's player of the month चुना जाना मेरे लिए बहुत सम्मान की बात है। दुनिया भर के प्रशंसकों के साथ साथ पैनल ऑफ स्टैंड आउट खिलाड़ी के रूप में चुना जाना मेरे लिए इस प्रशंसा को और भी खास बनाता है। वेस्टइंडीज के पूर्व अंतर्राष्ट्रीय और I C C player of the month voting panel के सदस्य डेरेन गंगा ने कहा कि कोहली सबसे बेहतर बल्लेबाज हैं। उन्होंने खराब फॉर्म के बाद भी शानदार फॉर्म दिखा दी है। अक्टूबर में उन्होंने साउथ अफ्रीका के खिलाफ नाबाद उनचास रन बनाए। I C C T twenty world cup में भी दो अर्धशतक लगाए। इस सब के बीच साउथ अफ्रीका के पूर्व दिग्गज बल्लेबाज ए बी डिविलियर्स ने अपने सोशल मीडिया के जरिए ट्वीट करते हुए भविष्यवाणी कर दी है कि भारत और पाकिस्तान के बीच टूर्नामेंट का फाइनल मैच होगा। इसको लेकर भी अब टीम इंडिया में उत्साह देखा जा रहा है। Bureau report, media Halchal.